हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विशाल देवर्षि और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल TRAJECTORY EDUCATION। जो भी students IIT JAM, CSIR NET, GATE, TIFR, JEST और कोई भी अलग एमएससी एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं, आजकल CUET PG भी है, वो भी दे रहे हैं, तो वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Even those who are interested in physics not giving any exam, वो लोग भी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसमें हम लोग फिजिक्स के अलग-अलग टॉपिक पे वीडियोस बना रहे हैं और आगे चल के मैथ्स का भी टॉपिक उठाएंगे हम लोग, प्योर मैथमेटिक्स, अप्लाइड मैथमेटिक्स का, ठीक है। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और बाकी लोग को भी बताइए, ठीक है। लास्ट क्लास में देखो हम लोग इलेक्ट्रिक डाइपोल के बारे में स्टडी किया था कि डाइपोल क्यों इम्पॉर्टेंट है, क्या उसका पर्पस है। डाइपोल्स का हमने पोटेंशियल निकाला था, इलेक्ट्रिक फील्ड और उसके अलग-अलग component, transverse component, radial component, ये सब स्टडी किया था हम लोगों ने। फिर हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ dipole in external electric field, कैसे डाइपोल एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड से इंटरैक्ट करता है, how does electric field exert torque on the dipole, torque का क्या एक्सप्रेशन होगा। फिर हमने डाइपोल का interaction energy with the electric field भी डिफाइन किया था और उसका एक्सप्रेशन भी निकाला था हम लोगों ने। फिर लास्ट में हम लोगों ने डाइपोल डाइपोल का इंटरेक्शन के बारे में बात किया था। तो वीडियो आप देखिए और आज हम लोग इस पे क्वेश्चंस करने जा रहे हैं डाइपोल्स पे, ठीक है। तो क्वेश्चन शुरू करते हैं, कुछ क्वेश्चन लेके आए हैं हम। ये देखिए क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपका JNU 2011 में आया है। क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, four point charges plus minus Q one plus minus Q two are placed at the corner of rectangle of sides A and B as shown in figure. What is the magnitude of dipole moment of the system? अच्छा देखो यहाँ पे एक तो डाइपोल यहां बन रहा है, देखो ठीक है, अब ठीक बना, इसको मान लो P1 कर लो, ठीक है, minus Q two plus Q होता है ना, और एक डाइपोल आपका इधर है P2, ठीक है, P1 P2 diagonal के कारण minus Q two to plus Q two. अच्छा अब ये A है और ये आपका B है, तो डायगोनल का लेंथ कितना हो जाएगा, डायगोनल का लेंथ हो जाएगा A square plus B square. तो आपका जो P1 होगा, P1 is Q one into यहाँ पे टू एल जो है वो distance between two equal and opposite charge आपका under root A square plus B square है। And what is P two? ठीक है, ये एंगल मान लो थीटा है, तो P1 और P2 के बीच में एंगल कितना हो गया, थीटा हो गया। और P1 P2 vectors है, तो पूरे सिस्टम का डाइपोल मोमेंट अगर हम लोग निकालेंगे तो पूरे सिस्टम का डाइपोल मोमेंट क्या हो जाएगा, P1 और P2 का वेक्टर सम का मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड पूछ रहा है, तो P1 P2, P is basically P1 plus P2, ठीक है। तो अगर मैग्नीट्यूड का बात करेंगे हम लोग तो मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, फार्मूला होता है हम लोग का P1 square P2 square cos theta, ठीक है, ये आपका मैग्नीट्यूड हो जाएगा। तो कॉस थीटा क्या होगा बताओ, कॉस थीटा क्या हो जाएगा, अगर मान लो हम इसको ए बी ओ ले लें, ठीक है, तो ए बी ओ ट्रायंगल देखो आप, ए बी ओ ट्रायंगल में ओ ए और ओ बी क्या हो जाएगा, ओ ए और ओ बी जो है डायगोनल का आधा हो जाएगा ना, डायगोनल का आधा हो जाएगा, one by two of this. और अगर कोसाइन फार्मूला लगा दें हम लोग तो क्या हो जाएगा, B square equals to O A square plus O B square twice of O A into O B into cos theta. क्या जी ऐसे आ जाएगा ना, ओ ए स्क्वायर हो गया one by four, O B square भी यही हो जाएगा, अब minus twice of cos theta, ठीक है। So this is, uh, this will come out to be what, 1 by 2 a square plus b square, 1 by 2 a square plus b square cos theta, cos theta. So your cos theta will be simply Cos theta will be simply, uh, 1 by 2 a square plus b square minus b square and 1 by 2 a square plus b square, यानी ये आपका आ जाएगा a square minus b square this, ठीक है। हम्म, कॉस थीटा का वैल्यू निकाल लिया हम लोगों ने, और इसमें इसको पुट कर दो, इसमें इसको पुट कर दो। P1 था क्या, Q1 into P1 P2 यहाँ निकाला था ना, हाँ, Q1 square A square plus B square. P2 क्या था, P2 का square is Q2 square A square plus B और twice of P1 P2, तो twice of, uh, Q1 Q2 A square plus B square, और कॉस थीटा का वैल्यू पुट कर दिया जाए A square minus B square this, ठीक है, ये कट जाएगा हमारा, ये कट जाएगा। Okay, so this will come as, हाँ, ये क्या आ जाएगा बताओ। हम्म, अगर ए स्क्वायर को कॉमन ले लें तो it is Q one square Q two square minus of two Q one Q two. अब बी स्क्वायर को कॉमन ले लें तो it is Q one square plus Q two square, है ना। So this is nothing but A square Q one minus Q two का whole square and B square Q one minus Q two का होल स्क्वायर। मतलब अगर यहीं पे रहेंगे ना, यहीं पे, तब भी हम लोग आंसर लिख सकते हैं ना। ओके, सो Your answer is what? This C. C answer हो जाएगा। C is going to be the answer. ठीक है, ओके। ये देखिए, ये तो उन्होंने निकाला ही था, interaction energy of dipole in external electric field minus P dot E. Last class में किया था हमने, लास्ट क्लास में ये क्वेश्चन किया था, ठीक है। ये देखो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है? A charge situated at certain distance from the electric dipole longitudinal position experiences a force F. If the longitudinal position का मतलब होता है एक्सियल, मतलब एक्सियल पोजीशन, ठीक है, मतलब ये आपका ये प्लस क्यू हो गया, ये माइनस क्यू हो गया, तो ये जो पोजीशन है ना इसके लॉन्ग पोजीशन, एक्सियल पोजीशन बोलते हैं, ठीक है। तो मतलब कॉस थीटा जैसे आपने हम लोग निकाल, निकाला था ना लास्ट क्लास में, ये थीटा अगर है तो यहाँ पे ई आर और ई थीटा निकाला था हमने, तो थीटा ई आर का एक्सप्रेशन क्या आया था याद करो, E R was, uh, two P cos theta upon four pi epsilon naught R cube. तो लॉन्गिट्यूडनल पोजीशन में थीटा जो है जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो वहाँ पे ई जो हो जाएगा two P upon four pi epsilon naught R cube, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ना आर क्यूब पे डिपेंड कर रहा है। क्या बोल रहा है, फोर्स कितना एक्सपीरियंस करेगा charge, Q into E, force जो चार्ज एक्सपीरियंस करेगा क्यू इंटू ई हो जाएगा। अब क्या कह रहा है कि the distance of charge is doubled, distance doubled कर दो तो वन बाई एट हो जाएगा force, one by R cube पे डिपेंड कर रहा है, वन बाई आर क्यूब पे डिपेंड कर रहा है तो वन एट्थ हो जाएगा आपका, ये आंसर आ जाएगा, समझ रहे ना। फोर्स जो है वन बाई आर क्यूब पे डिपेंड कर रहा है, तो when r becomes 2r it becomes, uh, the electric field will be 1/8, तो फोर्स will be 1/8 हो जाएगा, एक बटा आठ हिस्सा हो जाएगा ना सिर्फ, ठीक है, समझ रहे हैं ये चीज, हम्म, क्लियर है। ये देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a point dipole with electric moment, uh, electric dipole moment होना चाहिए, electric dipole moment P is oriented in positive direction of z axis, is located at the origin of coordinate. अच्छा ठीक है, find the, uh, projection EZ and E perpendicular. अच्छा Okay, of the electric field, uh, strength vector on the plane perpendicular to at point S. इस S पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, उसका बोल रहा है कि Z कंपोनेंट निकालो परपेंडिकुलर, मतलब ये हो गया ना, ये Z कंपोनेंट हो गया, ये Z कंपोनेंट हो गया और ये परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट हो गया, ठीक है। मतलब यहाँ पे पहले तो आप निकालिए कि इलेक्ट्रिक फील्ड का हम लोग तो, हम लोग को तो ये पता है ना कि ये ई आर, हम लोग ई आर कंपोनेंट पता है, और थीटा के इंक्रीजिंग डायरेक्शन में ई थीटा कंपोनेंट पता है, ठीक है। ई आर और ई थीटा का वैल्यू हम लोग को मालूम है, हम लोग निकाले थे। ई आर होता है आपका two P cos theta upon four pi epsilon naught R cube, और ई थीटा हम लोग निकाले थे, याद करो, पी साइन थीटा अपॉन, ठीक है। लेकिन आपसे क्वेश्चन में जो पूछ रहा है ना, क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि आप निकालो जेड कंपोनेंट, मतलब जेड आपका ये हो गया, और एक ये परपेंडिकुलर कंपोनेंट, परपेंडिकुलर कंपोनेंट ये हो गया, ई परपेंडिकुलर और ई जेड निकालो। कैसे निकालोगे यार? जेड के डायरेक्शन में ई आर और ई थीटा का कंपोनेंट ले लिया जाए, ये थीटा हो जाएगा, तो ई जेड क्या बन जाएगा? देखो ई जेड जो बन जाएगा आपका, ई जेड क्या हो जाएगा, ई आर कॉस थीटा, ये आपका नहीं थीटा हो गया, ये एक दूसरे का 90 डिग्री है तो ये भी थीटा हो जाएगा। तो जो जेड कंपोनेंट हो जाएगा फील्ड का, that will be simply E R cos theta minus E theta sine theta, नहीं ई आर का एक ले लो कंपोनेंट, अ, पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में और ई थीटा का कंपोनेंट नेगेटिव जेड डायरेक्शन में, तो माइनस कर दिया हमने, ठीक है। तो ये आपका जेड कंपोनेंट हो जाएगा। इसको वैल्यू पुट करो इसका, two P cos square theta upon और E theta P sine theta sine square theta, ठीक है ना। तो ये क्या बनेगा बताओ, ये बन जाएगा P into twice cos square theta minus sine square theta, और साइन स्क्वायर थीटा को one minus cos square theta कर दोगे तो ये हो जाएगा ठीक, ये आपका जेड कंपोनेंट हो जाएगा। अब ई परपेंडिकुलर भी निकाल लेते हैं, मतलब परपेंडिकुलर मतलब ये जेड का डायरेक्शन उसके परपेंडिकुलर, डाइपोल के परपेंडिकुलर होता है, डाइपोल के अलोंग हो गया ये, और डाइपोल के परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, यही देखो क्या हो जाएगा, E R sine theta plus E theta cos theta, नहीं डाइपोल के परपेंडिकुलर, ठीक है, तो ई आर साइन थीटा क्या हो जाएगा, two P cos theta sine theta upon four pi epsilon R cube, और ई थीटा कॉस थीटा क्या हो जाएगा, so this will become what, this is E perpendicular. ठीक है, पूछ सकता है आपसे ऑब्जेक्टिव में, सिर्फ ई आर पूछ दे, ई जेड पूछ देगा, ई परपेंडिकुलर पूछ देगा, कोई एक छोटा सा पूछ देगा इसमें। ठीक है, अब बोला at what point E is perpendicular to P, देखो electric field perpendicular to P कब होगा, जब आपका ई जेड कॉम्पोनेंट जीरो हो जाएगा, मतलब ये कॉम्पोनेंट जीरो हो जाएगा, सिर्फ यही रह जाएगा। तो मतलब अभी तो क्या है कि your E is, uh, what? E consists of, uh, your EZ also, मतलब and E perpendicular also, दोनों है ना। लेकिन अगर, uh, आप चाहते हैं कि E becomes E perpendicular, then that in that case you should kill this EZ. And in order to kill this EZ, what should be the condition? This should be 0, or you can say cos theta is 1 by root 3, minus 1 by root 3, plus minus 1 by root 3. ठीक है, ये इन पॉइंट्स पे आपका जो है, आ, E is perpendicular to P, इन सब पॉइंट पे E जो है परपेंडिकुलर टू P हो जाएगा। ठीक है, पॉइंट समझ में आ रहा है कहाँ पे E परपेंडिकुलर टू P होगा। ठीक है, okay fine, I think you are getting this. हाँ, ये देखो, a point electric dipole is placed of dipole P is placed in external uniform electric field whose strength is E naught with P parallel to E naught. ठीक है, in this case one of the equipotential surface enclosing the dipole forms a sphere. Find the radius of the sphere. Equipotential surface निकालना पड़ेगा ना फिर। हम्म? आपको पॉइंट डाइपोल दे रखा है, ये डाइपोल का डायरेक्शन है, सपोज ये डायरेक्शन जेड का डायरेक्शन है, सपोज करो इसी डायरेक्शन में हम लोग, सॉरी, इसी डायरेक्शन में जेड का डायरेक्शन ले लिया जाए, ठीक है। यहाँ पे डाइपोल प्लेस्ड है, यहाँ पर डाइपोल प्लेस्ड है, तो if I take this theta, then at point P, what is potential due to dipole? Potential to dipole, एक जनरल पॉइंट ले रहे हैं, potential to dipole will be what? V1 equals to P cos theta upon, ठीक है। अच्छा, पॉइंट P पे पोटेंशियल एक्सटर्नल फील्ड की वजह से भी होगा, एक्सटर्नल फील्ड आपका इस डायरेक्शन में है, ठीक है, एक्सटर्नल फील्ड की वजह से भी पोटेंशियल होगा। एक्सटर्नल फील्ड क्या है आपका? External field is E equals to E naught k cap. तो पॉइंट P पे पोटेंशियल दो चीज की वजह से होगा, एक तो डाइपोल की वजह से होगा और दूसरा एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से होगा, ठीक है। एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से पोटेंशियल निकाल लो, कितना आएगा, that is going to be E dot D R, right, E dot D R. Reference, uh, हम लोग को पता नहीं है तो प्लस कांस्टेंट कर दो, लिमिट पुट नहीं करोगे तो, लिमिट अगर पुट करोगे फिर तो कांस्टेंट पुट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ई आपका क्या है, it is E naught k cap. तो के कैप डॉट डी आर क्या हो जाएगा, ये आपका आर वेक्टर है, इसी डायरेक्शन में डी आर वेक्टर भी होगा। तो डी आर क्या है, D R is basically nothing but d x i cap, d y j cap and d z k cap. तो d r dot k dot d r will be what, E naught d z. E naught is constant, मतलब यूनिफॉर्म फील्ड बोल रहा है ना, यूनिफॉर्म फील्ड बोल रहा है, ये क्या हो जाएगा, minus E naught z plus c, and z is nothing but r cos theta, so it is E naught r cos theta plus constant. तो ये निकल गया एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से पोटेंशियल, ठीक है। और ये पोटेंशियल हो गया डाइपोल की वजह से। तो नेट पोटेंशियल क्या हो जाएगा, net potential is going to be simply V equals to V1 plus V2, and V1 is your P cos theta upon sorry r square, और E naught r cos theta plus constant. Now the equipotential surface will be simply, the equipotential surface होगा that will be the locus of all the position in space where this V is constant. Locus of all the position in space. So the equipotential surface would be given by would be given by the place where V is constant. C already use कर रखे हैं, चलो constant ऐसे लिख दो, ठीक है। So I can write it as P cos theta upon 4 pi epsilon naught r square, ठीक है, और यहाँ हो जाएगा E R cos theta plus C equal to C dash, constant C dash suppose. तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका P minus, uh, what, P minus 4 pi, या ऐसे लिख लो P minus E cos theta P upon 4 pi epsilon naught r square minus E R cos theta plus C equal to C dash. तो अब क्या बोल रहा है, इन दिस इक्विपोटेंशियल सरफेस, अब ये, ये वाला जो V है, V is this, अभी C dash, uh, पुट मत करो, छोड़ो इसको। अब ये बताओ कि ये V आ गया आपका, ठीक है। अब ये पोटेंशियल कहाँ पे कांस्टेंट होगा, पोटेंशियल कहाँ पे कांस्टेंट होगा, उस पोजीशन पे जहाँ पे ये टर्म वैनिश कर जाएगा, जहाँ पे ये टर्म वैनिश कर जाएगा आपका, नहीं, equipotential surface, the potential will become constant, V become equal to C only when this term vanishes. ये टर्म वैनिश कर जाएगा तो potential become constant. तो locus of all those point in space where this term vanishes would be the equipotential surface. तो ये टर्म देखो कहाँ वैनिश कर जाएगा, ठीक है, ये टर्म आपका वैनिश कर जाएगा at r equals to P upon 4 pi epsilon naught E naught, मतलब ये एक इक्विपोटेंशियल सरफेस बन जाएगा जहां पे ये term r equals to this, मतलब इस, इस रेडियस, मतलब locus of all those position where r is this, at this position this ये जो टर्म है वैनिश कर जाएगा और उसके साथ पोटेंशियल बिकम कांस्टेंट। तो radius of that spherical surface where uh, the radius is this, radius, the spherical surface whose radius is equal to this, at those spherical surface this term will vanish and potential will be constant. तो I can say कि वो स्फेयर जिसका रेडियस ये है, उस स्फेयर के हर पॉइंट पे ये जीरो हो जाएगा और पोटेंशियल उस स्फेयर के हर पॉइंट पे कांस्टेंट हो जाएगा। तो ये आ जाएगा रेडियस ऑफ द स्फेयर, ये रेडियस ऑफ द स्फेयर आ जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? ठीक है, तो यही क्वेश्चंस थे। बाकी जो प्रीवियस है क्वेश्चंस हैं डाइपोल्स के ऊपर, वो तो हम उसमें, अ, प्रीवियस है पेपर में कर ही रखे हैं, अ, जैम का, IIT JAM का प्रीवियस है पेपर है, उसमें सब डिस्कस कर ही रखे हैं, तो वो सब उठाए नहीं है, वो उसी में देख लेना आप। और आगे चल के ए-, एक next topic, I, I, I think I am, I am going to add is, क्योंकि अभी तो प्लान था कि IIT JAM वाला सिलेबस कवर करेंगे, लेकिन, uh, people have suggested me और, uh, lots, lots of students are calling me कि सर आप नेट और गेट वाला भी इंक्लूड करिए, ठीक है। तो इसमें, uh, एक टॉपिक है जो नेट, uh, CSIR NET और गेट में आता है, that is multipole expansion of charge distribution, जिसमें हम लोग क्वाड्रुपोल मोमेंट, ठीक है, डिस्कस करेंगे, तो उसको भी हम लोग कर लेते हैं, तो थोड़ा सा और ये कंप्लीट, uh, टॉपिक हो जाएगा, ठीक है। तो multipole expansion of charge distribution और उससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। और दूसरा चीज़ कि प्रीवियस है क्वेश्चन गेट का और नेट का, दोनों ही हम इस, अ, प्लेलिस्ट में इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है। तो पहले हम लोग multipole expansion of charge distribution कर लिया जाए, उसके बाद CSIR NET और गेट का भी प्रीवियस है पेपर हम लोग कर लेंगे, तो थोड़ा बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। Okay, so I will stop over here. Thank you very much and have a good day.